हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं क्या है। Find a positive value of m for which the coefficient of x square in the expansion 1 plus x की पावर m is 6। ध्यान से सुनो, क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा है कि हमें m की कोई पॉजिटिव वैल्यू फाइंड आउट करनी है जिसके अंदर x स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या हो, x स्क्वायर का कोफिशिएंट इस एक्सपेंशन में 6 होना चाहिए। अभी क्वेश्चन करेंगे बिल्कुल सिंपली समझ में आ जाएगा। थोड़ा सी आपके माइंड में स्टेटमेंट आ गई होगी कि इस एक्सपेंशन के अंदर हमें एक्स स्क्वायर की टर्म फाइंड आउट करनी है और उसका कोफिशिएंट 6 होना चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पे m की वैल्यू क्या डाली जाए, चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले हमें बाइनोमियल एक्सपेंशन जो गिवन है 1 प्लस एक्स की पावर m गिवन है, और हम इसको कंपेयर कर लेंगे a प्लस बी की पावर n से। a की वैल्यू क्या है यहाँ पे 1 है, b की पावर, b की वैल्यू x है और n इक्वल टू क्या है हमारा m है। सबसे पहला काम है ये, इस तरीके का अगर कोई टर्म फाइंड आउट करनी हो, कोफिशिएंट फाइंड आउट करनी हो, सबसे पहले ये करो, ठीक है। उसके बाद हमें क्या ज़रूरत होती है, जनरल टर्म, क्योंकि जनरल टर्म से ही हम कोफिशिएंट वगैरह या कोई सी टर्म फाइंड आउट कर सकते हैं। तो जनरल टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, T of R plus one is equal to N C R, A की पावर एन माइनस आर और बी की पावर आर. क्लियर, यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेंगे अब, तो हमारी जनरल टर्म क्या बनेगी इस एक्सपेंशन की, T of R plus one, N की जगह क्या आ जाएगा हमारा एम, सी आर, ए की जगह क्या आ जाएगा वन, वन की पावर एम माइनस आर और बी की पावर आर है तो मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स की पावर आर. क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। हमें किसका कोफिशिएंट चाहिए, एक्स स्क्वायर का, तो यहाँ पे क्या चाहिए, we need coefficient of x square. हमारे पास क्या है, एक्स की पावर आर है, हमें चाहिए एक्स की पावर 2, तो यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो एक्स की power r is equal to x की पावर 2 और आर की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी 2, कंपेयर करने के बाद आर इक्वल टू 2। समझ में आ गई बात। अब इस r is equal to 2 को क्या करेंगे, अपनी इस टर्म के अंदर पुट कर लेंगे, तो यहाँ पे क्या बन गया, T of two plus one is equal to M C two one की पावर एम माइनस टू और एक्स की पावर 2। समझ में आ गई बात। इसको देखो आगे, नेक्स्ट क्या आ गया, एम सी टू वन की पावर कुछ भी हो वन इंटू एक्स स्क्वायर। अब क्वेश्चन पे चलो, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कहा था उसने कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है, ये कोफिशिएंट है, ये कितना होना चाहिए, 6 होना चाहिए। देखो स्टेटमेंट में क्या कहा था कि जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो होना चाहिए 6। तो हम क्या करेंगे, इस कोफिशिएंट को क्या करेंगे, M C two equal to क्या पुट कर लेंगे, 6 के इक्वल।
समझ में आ गई बात, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो M C two is equal to हो गया हमारा सिक्स। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, इसको क्या करेंगे, एम फैक्टोरियल अपॉन में टू फैक्टोरियल और m minus two factorial is equal to six के। अब इसको कैसे सिंप्लीफाई किया जाए, एम फैक्टोरियल को एक्सपेंड कर लो, एम इंटू में एम माइनस वन इंटू में m minus two factorial upon में टू फैक्टोरियल को टू इंटू वन टू हो गया, अब इंटू में क्या आ जाएगा m minus two factorial is equal to six. ये कैंसिल आउट हो गया हमारा। ऊपर क्या बच गया, एम की एम से मल्टीप्लाई करेंगे एम स्क्वायर, एम की माइनस वन से की तो minus m is equal to two की सिक्स से करेंगे टू सिक्स जा ट्वेल्व, ट्वेल्व को लेके आओ अपनी लेफ्ट साइड, तो m square minus m minus twelve equal to zero. अब इसको क्या करना है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो फैक्टराइज करना पड़ेगा स्प्लिटिंग द मिडल टर्म से। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फैक्टर क्या करने हैं हमें, मल्टीप्लाई करें तो हम ट्वेल्व आए, ऐड सब्ट्रैक्ट करें तो हमारा माइनस वन आए, क्योंकि एम के आगे क्या है वन। तो फैक्टर क्या बन गए, एम स्क्वायर माइनस का फोर एम प्लस का थ्री एम माइनस ट्वेल्व, क्योंकि माइनस फोर की थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस ट्वेल्व और माइनस फोर में से थ्री गया तो माइनस का वन बच जाएगा। यहां से कॉमन क्या आ गया एम, अंदर बचा एम माइनस फोर, यहां से क्या आ गया प्लस का थ्री कॉमन, यहां पे आ गया m minus four equal to zero. तो यहां पे एक तो फैक्टर आ गया एम माइनस फोर, एक फैक्टर आ गया हमारा एम प्लस थ्री। ठीक है, यहां पे अब क्या करेंगे हम, इन फैक्टर्स को इक्वल टू जीरो पुट कर लो, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा m minus four equal to zero और m plus three equal to zero. यहां से m की वैल्यू क्या आ गई हमारी फोर, यहां से m की वैल्यू क्या आ गई माइनस थ्री। दो वैल्यू पॉसिबल आ गई हमारी, m की value minus four minus three भी हो सकती है और फोर भी हो सकती है। दोनों के लिए हमारा जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होगा वो सिक्स होगा। बट यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर स्टार्टिंग में क्या कहा था उसने, find a positive value of m, find a positive value of m। तो हमें पॉजिटिव वैल्यू लेनी है, नेगेटिव को नेग्लेक्ट कर देंगे। तो ये क्या हो गया नेग्लेक्ट, तो यहां पे क्या आ जाएगा, so for m equal to four coefficient of x square is six. This is the answer. I hope question आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर और अपने क्लासमेट्स को जरूर शेयर करना और क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के बच्चों को भी nexaclasses के बारे में जरूर बताना। Thank you students for watching this video. Thanks.